गणपति मंडप में युवक की चाकू मारकर हत्या। गोददरा में दो दिन पहले गणेश मंडप के भंडारा के पास बाबल की नाराजगी में एक युवक की तीन बार चाकू मारकर हत्या कर दी गई थी। मूल रूप से बिहार में रहने वाले अमित कुमार रवानी वर्तमान में प्रियंका सोसाइटी डिवीजन-2 गोददरा में रहते हैं। वह कपड़ा बाजार में काम करता है। शुक्रवार की रात जब वह अपनी बाइक लेकर घर आ रहा था तो आरोपी अमित यादव अपनी गोली लेकर आया और अमित कुमार की बाइक काट कर चला गया। शनिवार की रात सोसाइटी में भंडारे थे, जहां अमित कुमार, उनके दोस्त चंदन पासवान और आदित्यसिंह अखिलेश राजपूत भोजन करने गए थे। आरोपी अमित उर्फ प्रद्युम्न यादव, रोहित उर्फ विक्की यादव और ऋतुराज पासवान भी मौजूद थे। जब अमित कुमार ने अपने दोस्त चंदन को बताया कि अमित उसे परेशान कर रहा है, इसलिए जब चंदन अमित को समझाने गया तो अमित एक में फंस गया। तर्क तो सभी दोस्तों ने जान बचाई और समाज में छुप गए। हालांकि आदित्य सिंह ने बिना किसी दोस्त को ढूंढे उसे खोजने के लिए बाइक ली, लेकिन वापस नहीं लौटा। थोड़ी ही देर में सभी दोस्त आदित्य सिंह की तलाश में निकल पड़े। आदित्य सिंह बगल के लक्ष्मणनगर सोसाइटी में घायल अवस्था में मिला। आरोपी अमित, रोहित उर्फ विक्की और ऋतुराज ने उसे चाकू मार दिया और आदित्य सिंह की मौके पर ही मौत हो गई।